नमस्कार आज सुबह और रहिया से जो दर्दनाख खबर आई है जिसमें की श्रमिक लगबग जो मजदूर भाई थें लगबग 25 की संक्या में जिनके हादसे में मौत हो गई है इस खबर को सुनकर के हम सभी लोग जो है मनमाहत है और एक बड़ी घटना हुई है और लगतार हर एक दिन कोई ना कोई घटना जो है मौत की खबरें जो हैं सरक हाथसों के चाहे रेल गारियों से हो या गारियों से कुछले जा रहे हैं लगतार स्रमिक भाईयों की खबर अनलोकों तक का रही है और इस शोक के घरी में हम उन स्रमिक भाईयों के जो मृत्तक हैं उनके परिवारों के प्रती पुरी सनवेतना को हम प्रकट करते हैं और प्रातना करते हैं इस शोर से कि उनकी आत्मा को शांती मिलें और साथी साथ भगवान से ये भी प्रातना करते हैं कि जो लोग घायल हुए हैं वो जल से जल जो हैं उनके स्वास्त में सुधार हो और जल से जल वो रिकवर करें आप देखिएगा लगतार जो हैं भूक से औ ऑबहर हादसों से 40 से वी जाता जो श्रमिक भायों की मौते हो चुकी है विहार वैंड डëbलंगर की सरकार और लगतार बिहार में कहा जाता है कि यहाँ मजबूत सरकार है डबलंगर की सरकार है और यह खबर सुनकर करें हम बेहत्स मरमहत है हम इतना ही कहना चाहते हैं कि लगतार जो है पचास दिन से भी जादा जो है श्वमिक भाईयों ने सरकार को पूरा सहयोग किया लगतार जो है सरकार के फैसले के साथ खड़ी रहे लेकिन जहां भी वो थे जिस शहर में थे जिस राज में रहें वहां उनको रहने का ठिकाना नहीं खाने का ठिकाना नहीं वो करोना से मरते या नहीं मरते लेकिन भूग से जरूर मर जाते तो सब लोगों की कामना थी सब लोग चाहते थे मजदूर भाई कि वो वापस आए बिहार आए या अपने अपने राज जाए जहां के भी श्रामिक मजदूर रहे हो और सरकार की जिम्हधारी बनती थी, नहितिक जिम्हधारी बनती थी कि उन सभी लोगों को जो है अपने घर वापस पहुचाया जाए बिहार में डबल इंजन की सरकार है और अब रेल गारी चालू है मुझे समझ से पड़े है कि 12,000 से भी जादा जो है रेल वो जो है खड़ी है और भारतिय रेलवे की छमता एक दिन में 2 करोड लोगों को एक दिन में 2 करोड लोगों को जो है लाने की है लेकिन फिड़ भी आज 35 दिनों बाद भी हमारे भाई मजदूर अब तक जो है घर वापस नहीं कर पाए पहलों में छाले पड़ गए हैं कोई विवस्था नहीं हो रही है हम लोग सरकार को पूरा सहीयोग करना चाहते हैं हैं मदद करना चाहते हैं लेकिन हम लोगों के मदद को नहीं लिया जा रहा है हम सरकार के लोगों से एक चीज जाना चाहते हैं डबल इंजन की सरकार है यह जितनी भी मौते हुई हैं चालीस से भी जादा मौते हुई हैं भूग से या एक्सिडेंट से दुरगटना से तो इसका जिम्बदार कौन है और ऐसी सरकार का क्या फाइदा कि 35 दिनों बाद भी जो है हम अपने भाईयों को वापस नहीं ला सकते ऐसी सरकार का क्या फाइदा है ऐसी सरकार पर धिकार है धिकार है ऐसी सरकार पर हम लोग पूरी तरीके से जो है दिशान निर्देशों का पालंग कर रहे हैं लेकिन अब जो है यह हाथ से देखे नहीं जाते हैं उसलिए हम सरकार से चाहेंगे माननी मुक्मत्री जी से चाहेंगे कि पूरी व्यवस्था कराई जाए लगतार जो है दिशान निर्देशों का मुख्वाल सरकार के लोग ही मुड़ाने का काम करने और हम चाहेंगे कि नितिश कुमार जी आप बाहर निकलिए आप मुक्यमंत्री हैं आप जाइजा लीजिए कि क्या वेवस्था है क्या किया जा रहा है और इनको लाने में जल्द से जल्द लाने का काम करवाई है डबल इंगन की सरकार है और जादा हमको कुछ नहीं कहना एक बार फिर पुना हम इश्वर से प्रात्ना करते हैं कि सबी लोगों को आत्मा जिन लोगों की मृत्ती हुई है उनकी आत्मा को शांती मिले और जो दुर्गटना में जो घायल है उनकी जल्द से जल्द कावली हो बहुत बहुत धन्यवाद